बच्चों, आज हम कबीरदास जी की साखियाँ पढ़ेंगे, जो कि आपके पाठ्यक्रम में हैं। सबसे पहले कबीरदास जी का जीवन परिचय जान लेते हैं। कबीरदास जी का जन्म सन तेरह सौ अठानवे में काशी में हुआ, जिसे अब वाराणसी के नाम से बच्चों जाना जाता है। इनकी मृत्यु सन 1518 में मगहर में हुई। कबीर दास जी जो हैं, वो भक्ति काल के कवि हैं और ये निर्गुण भक्त कवि हैं। निर्गुण कहने का तात्पर्य है जो कि भगवान के निराकार रूप की उपासना करते हैं, जो कहते हैं कि भगवान का कोई आकार नहीं है, भगवान तो हमारे कण कण में समाया हुआ है। इन्होंने सधुक्कड़ी भाषा का प्रयोग किया है, जिसे कुछ साहित्यकार पंचमेल खिचड़ी भी कहते हैं, और इसमें पांच भाषाओं का सम्मिश्रण है। बच्चों, ब्रज भाषा, अवधी भाषा, राजस्थानी, पंजाबी और अरबी फारसी। इनकी रचनाएं जो हैं उस वो बीजक के नाम से हैं, जिसमें तीन अंग हैं, साखी, सबद और रमैनी। आपकी जो, जो हम पढ़ रहे हैं बच्चों, आपकी जो कविता में है कबीर की साखियाँ और सबद। कबीरदास जी ने दोहों और पदों की रचना की है और कबीरदास जी के जो पद हैं वो गाने योग्य हैं, उनमें गेयता का गुण है। कबीरदास जी जो हैं वो भक्ति काल के सर्वश्रेष्ठ कवि हैं। उन्हों उनकी जो साखियाँ हैं, साखियाँ बच्चों ये तत्सम शब्द है, प्रमाण के रूप में, गवाही के रूप में, वो जो भी बात कहते थे प्रत्यक्ष उसका प्रमाण देते हुए साक्षी के रूप में उस बात को वो तर्क सहित स्पष्ट भी करते थे। सबसे पहले बच्चों हम कबीर की साखियाँ पढ़ेंगे। इससे पहले थोड़ी सी भाषा की विशेषताओं की ओर बताना चाहूँगी आपको। इनकी इस साखियों में सधुक्कड़ी भाषा का प्रयोग है, दोहा छंद का प्रयोग किया गया है। इनकी जो साखियाँ हैं वो उनमें गेयता का गुण है, अर्थात वो गाने योग्य पंक्तियाँ हैं, साखियाँ हैं, दोहे हैं। पहली साखी, पहला दोहा बच्चों पढ़ूंगी, उस पर ध्यान देंगे आप सभी। उसका मैं सस्वर वाचन करूंगी, उसके साथ साथ मैं आपको उसका अर्थ भी समझाऊंगी। मान सरोवर सुभर जल, हंसा केली कराही, मुक्ता फल मुक्ता चुगे, अब उड़ी अनत न जाही। मान सरोवर एक बच्चों पवित्र झील है, पवित्र तालाब है, जो कि कैलाश पर्वत के नज़दीक है। कैलाश पर्वत तो बच्चों आपको पता ही है, जहाँ शिव जी का निवास स्थान माना जाता है और जो पवित्र तीर्थ स्थल है।
और जो मानसरोवर जो झील है, जो तालाब है, उसका जो पानी है बहुत ही स्वच्छ है। तो इसमें कवि जो कह रहा है, इसमें दो दो अर्थ साथ चल रहे हैं बच्चों। मानसरोवर अर्थात मन रूपी सरोवर, मनुष्य का हृदय। मान सरोवर सुभर जल, सुभर मतलब शुभ्र, इसके भी दो अर्थ हैं, पहला एक शुभ्र है और दूसरा स्वच्छ। तो कवि कह रहे हैं कि मान सरोवर जो तालाब है, जो झील है, वो स्वच्छ पानी से पूरी तरह भरा हुआ है और उसमें हंस, केली कराही, केली होता है क्रीड़ाएं करना, हंस पक्षी है बच्चों, तो वो मानसरोवर झील में हंस जो पक्षी है वो वहाँ अटखेलियाँ क्रीड़ाएं करते हुए देखे जाते हैं। मुक्ता फल मुक्ता चुगें, अब उड़ी अनत न जाही। तो यहाँ दूसरा जो अर्थ है बच्चों, मन रूपी सरोवर अर्थात मनुष्य का, अर्थात जो प्रभु का सच्चा भक्त है, सच्चा साधक है, उसके मन में वो किस प्रकार से प्रभु की सच्ची भक्ति कर रहा है और वह मुक्ता फल मुक्ता चुगें, मुक्ता फल मोती के लिए कहा गया है बच्चों, और दूसरा सच्ची भक्ति, मुक्ता स्वच्छंद रूप से, उन्मुक्त रूप से, जिस प्रकार से हंस मानसरोवर झील में मोती चुगता है, ठीक उसी प्रकार मनुष्य अपने हृदय में सच्ची भक्ति करते हुए अपने आराध्य देव की पूजा अर्चना करते हैं और उसी में उन्हें आनंद प्राप्त होता है, उसी में उन्हें सुकून मिलता है। तो सच्चे साधक साधक का जो मन है अब और कहीं जाने का नहीं करता है, अब उड़ी अनत न जाही। जिस प्रकार से हंस पक्षी तालाब को छोड़कर कहीं और नहीं जाते हैं, ठीक उसी प्रकार जो सच्चा साधक है, सच्चा प्रभु का भक्त है, उसे अपने आराध्य देव की पूजा अर्चना करने में जो आनंद आता है, तो उसे अब और कहीं जाने का, अन्यत्र जाने का मन ही नहीं करता है। दूसरी, दूसरे दोहे पर ध्यान देंगे बच्चों। प्रेमी ढूंढत मैं फिरूं, प्रेमी मिले ना कोई, प्रेमी को प्रेमी मिले, सब विष अमृत होई। प्रेमी बच्चों, इसमें दो प्रेमी की बात की गई है, एक जो प्रभु का भक्त है और दूसरा ईश्वर। तो जो प्रभु का जो सच्चा भक्त है, जो कह रहा है प्रेमी ढूंढत मैं फिरूं, मैं जो प्रभु की सच्ची भक्ति कर रहा हूँ, मैं प्रेमी अर्थात ईश्वर को ढूँढने के लिए यहाँ वहाँ जा रहा हूँ, लेकिन प्रेमी मिले ना कोई, लेकिन मुझे ईश्वर नहीं मिल रहे हैं। प्रेमी को प्रेमी मिले, क्योंकि ईश्वर की प्राप्ति इसलिए नहीं हो रही है बच्चों, क्योंकि मन में जो है दुर्भावनाएं हैं, कलुषित भावनाएं हैं, तो इस प्रकार से वह वह जो है ईश्वर की प्राप्ति उसे नहीं हो पा रही है। जब उसे ईश्वर मिलेंगे तो उसके मन से जो दुर्भावनाएँ हैं, जो कलुषित भावनाएँ हैं, वो समाप्त हो जाएँगी। तो इसलिए आगे कबीरदास जी कहते हैं, सब विष अमृत होई। विष मतलब बच्चों यहाँ पे अवगुण का प्रतीक है, हमारे मन में जो बुरी भावनाएँ हैं उसका प्रतीक है, और अमृत सद्गुण, अच्छे विचार, अच्छाइयाँ। जब हमारे मन से बुरे विकार जो है वो समाप्त हो जाते हैं तो अपना आप ही अच्छाइयाँ हमारे अंदर समाहित हो जाती हैं। तो जब हमारा मन पवित्र हो जाता है तो स्वयं हमें ईश्वर की प्राप्ति हो जाती है। दूसरी बात, मैं मैं मतलब हमारे मन में कभी भी अहम का भाव, अहंकार का भाव नहीं होना चाहिए। जब तक हमारे मन में अहम का भाव है तब तक हम अपने प्रभु की तलाश नहीं कर सकते हैं और ना ही प्रभु हमें मिल सकते हैं। तीसरे दोहे पर ध्यान देंगे बच्चों, हस्ती चढ़िए ज्ञान को सहज दुलीचा डारी, स्वान रूप संसार है भूखन दे झक मारी। यहाँ पर हस्ती जो है तत्सम शब्द है, उसका मतलब हाथी। सहज सरलता का भाव, दुलीचा, जब हाथी की सवारी करते हैं बच्चों तो उस पर कालीन बिछाया जाता है, तो उसके लिए कहा गया है दुलीचा अर्थात कालीन या गलीचा, डारी उसको बिछाना। तो इसमें कवि जो सच्चा ज्ञानी है, जिसे ज्ञान हासिल करना है, उस, उस, उसकी बात हो रही है। तो कवि कह रहे हैं हस्ती चढ़िए ज्ञान को, ज्ञान रूपी हाथी की सवारी हमें कैसी करनी चाहिए बच्चों? सहजता से, सरलता से। और हाथी की सवारी जब हम करते हैं तो उस पर हम गलीचा बिछाकर ही सवारी की जाती है। ठीक उसी प्रकार जो प्रभु का जो सच्चा भक्त है, जो सच्चा ज्ञानी है, वह सहजता से, सरलता से समाधि के रूप में समाधि लगाकर वो सच्चे ज्ञान को हासिल कर सकता है। और जो जिसका जो उद्देश्य है, उस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए वह अपनी मंजिल की ओर बढ़ता जाता है। लेकिन उसमें इस संसार में स्वान रूप संसार है, स्वान ये भी तत्सम शब्द है, मतलब कुत्ता। यहाँ पर संसार की तुलना कुत्ते से की गई है। अर्थात जिस प्रकार से हाथी जब चलता है तो कुत्ते भौंकते हैं, लेकिन हाथी जो है वो निर्भीकता पूर्वक जो अपने रास्ते पर आगे की ओर बढ़ता है, वह कुत्तों की परवाह नहीं करता है। ठीक उसी प्रकार जो सच्चा ज्ञानी है, जिसे ज्ञानार्जन करना है, वह भी संसार की परवाह किए बिना कि संसार उसके बारे में क्या कहता है, कैसी प्रतिक्रिया देता है, तो वह उनकी परवाह किए बिना वह अपने मंजिल पर, अपने लक्ष्य पर दत्तचित होकर, एकाग्रचित होकर आगे की ओर बढ़ता है। भूखन दे झकमारी, झकमारी मतलब अपने समय को बर्बाद करना, क्योंकि जो कुत्ता है वह भौंकता रहता है, उसी प्रकार से संसार में ऐसे मतलब मनुष्य होते हैं जो दूसरों की उन्नति को देखते हुए जलते हैं और तरह तरह की बातें करते हैं, तरह तरह की छींटाकशी करते हैं, तो वो भौंकते रहते हैं, व्यर्थ में भौंकते रहते हैं। तो कवि कह रहे हैं कि सच, सच्चा जो ज्ञानी है वो उनकी परवाह किए बिना आगे की ओर बढ़ता है। चौथे दोहे पे ध्यान देंगे बच्चों। पखा पखी के कारणे सब जग रहा भुलान, निरपख होई के हरि भजे सोई संत सुजान। पखा पखी पक्ष विपक्ष, ये हिंदी का शब्द है, पक्ष विपक्ष। कारण मतलब कारण, पक्ष विपक्ष मतलब बच्चों जो धर्म के नाम पर, संप्रदाय के नाम पर, छुआछूत, जाति पाति, ऊंच नीच, उसके नाम पर जो भेदभाव करता है और पूरे संसार को जो भूल जाता है, तो कवि कह रहा है जो पक्ष विपक्ष के चक्कर में पड़कर, के भुलावे में पड़कर पूरे संसार को ही भूल रहा है, तो ऐसा जो मनुष्य है उसे हम सज्जन मनुष्य, सभ्य पुरुष वो कहलाया नहीं जाएगा। जो सच्चा ज्ञानी, सच्चा संत वही है जो निरपक्ष, निरपक्ष मतलब निष्पक्ष होकर, निष्पक्ष होकर जो भगवान का स्मरण करता है, भगवान का भजन करता है, उसके मन में जात पात, छुआछूत, ऊंच नीच का कोई भेदभाव नहीं है। तो इस प्रकार से इन सब चीज़ों से, इन सब चीज़ों को भूलकर जो निष्पक्ष होकर भगवान का स्मरण करता है तो वही सच्चा ज्ञानी है, वही सच्चा संत है। अब पांचवें दोहे पे ध्यान देंगे बच्चों। हिंदू मुआ राम कही मुसलमान खुदाई, कहें कबीर सो जीवता जो दुहों के निकटी न जाई। इसमें हिंदू मुसलमान जो है वो अपने धर्म को सर्वश्रेष्ठ मानते हुए किस प्रकार से उसी का बखान, उसी का गुणगान करते हैं। हिंदू मुआ राम कही, तो हिंदू जो है राम राम का नाम जपते हुए अंत में मृत्यु को प्राप्त होता है। ठीक उसी प्रकार मुसलमान खुदा अल्लाह का नाम कहते हुए वो भी मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। अर्थात अंत में सभी की मृत्यु होनी है, लेकिन हम लोगों ने ही ये हिंदू मुसलमान का जो के, का जो भेद किया है, हम लोग ही जो है आपस में हिंदू मुसलमान के नाम पर जो है वो लोगों को भुलावे में डाल रहे हैं और लोग आपस में ही मारकाट हिंसा पर उतारू हो रहे हैं। तो कबीर दास जी कह रहे हैं, कहे कबीर सो जीवता। जीवता मतलब वही जीवित व्यक्ति है। कबीर दास जी कहते हैं वही जीवित व्यक्ति है जिसके मन में सांप्रदायिकता नहीं है, जो हिंदू मुसलमान दोनों को एक समान मानता है। कहने का तात्पर्य है कि उनके अनुसार ईश्वर एक है, हमें उसकी सच्ची पूजा अर्चना करनी चाहिए और हमारे वो कण कण में समाया है, ना वो हिंदू है ना वो मुसलमान है। तो कबीरदास जी कह रहे हैं वही सही रूप में सच्चा जीवन जी रहा है जो दुहों के निकटी न जाई, जो इन दोनों, दोनों कौन बच्चों, हिंदू मुसलमान, उसके मन में ये बात नहीं कि मैं एक इंसान हूँ, और इन दोनों धर्मों के चक्कर में न पड़कर वह अपना जीवन जी रहा है, तो वही सचमुच में सच्चा इंसान है, वही सचमुच सच्चा जीवन जी रहा है। छठे दोहे पे ध्यान देंगे बच्चों। काबा फिरी काशी भया राम ही भया रहीम, मोट चून मैदा भया बैठी कबीरा जीम। जब हमारे मन से जात पात का, छुआछूत का, ऊंच नीच का भेदभाव या समाप्त हो जाता है, हमारे मन में कोई ये भावना नहीं आती है कि वो हिंदू है, वो मुसलमान है, वो सिख ईसाई, बस हमें लगता है कि हम एक इंसान हैं। तो जिसके मन से ये भेदभाव समाप्त हो जाता है तो उसके लिए क्या होता है, इस दोहे में देखेंगे, काबा फिरी काशी भया। काबा जो है मुसलमानों का तीर्थ स्थल है और काशी हिंदुओं का तीर्थ स्थल। तो जिसके मन में ये भाव नहीं है हिंदू मुसलमान का, तो उसके लिए काबा और काशी दोनों एक समान हो जाते हैं। राम ही भया रहीम, और राम और रहीम उन दोनों में भी उनके लिए कोई भेद नहीं रहता है, उन दोनों को एक समान ही मानते हैं, अर्थात उनके अनुसार ईश्वर एक है। आगे वो उदाहरण देकर समझा रहे हैं, मोट चून मैदा भया बैठी कबीरा जीम। जीम होता जीमना, अर्थात भोजन ग्रहण करना। मोट चून बच्चों मोटा आटा और मैदा बहुत ही महीन। मोटा आटा जब उसको हम बहुत बारीक पीसते हैं तो वो मैदे का रूप धारण कर लेता है, लेकिन दोनों ही ये खाद्य पदार्थ हैं और दोनों खाए जाते हैं।
तो अब जब हमारे मन में हिंदू मुसलमान वर्ग भेद होता है मन में, तो तब हमारे लिए दोनों में अंतर होता है, मोटा आटा और बारीक आटा। लेकिन जब हमारे मन से ये भेदभाव समाप्त हो जाता है तो हमारे लिए दोनों एक समान हो जाता है, मोटा आटा और मैदा। तो इसलिए कबीरदास जी कहते हैं कि मैं आराम से, सुकून से बैठकर उस भोजन को ग्रहण कर रहा हूँ, मेरे लिए दोनों में कोई अंतर नहीं है। अब बच्चों अंतिम दोहे पे ध्यान देंगे। ऊंचे कुल का जन्म मियाँ जे करनी ऊंच ना होई, सुबरन कलश सुरा भरा साधु निंदा सोई। इस अंतिम दोहे में कबीरदास जी कहते हैं कि मनुष्य की जो पहचान है वो उसके कर्मों से होती है, ना कि उच्च खानदान में पैदा होने से। तो किस प्रकार से वो कह रहे हैं, ऊंचे कुल का जन्मिया, कि हम सोचते हैं कि हमने उच्च खानदान में, ऊंचे खानदान में हम पैदा हुए हैं, जन्म लिया है, लेकिन उससे बच्चों कुछ नहीं होगा। जे करनी ऊंच ना होई, आपने अगर कार्य अच्छे नहीं किए, आपने निकृष्ट तुच्छ कार्य किए, निंदनीय कार्य किए हैं, तो आपकी पहचान बिल्कुल नहीं होगी। आपके कर्मों से ही आपकी पहचान होगी, ना कि उच्च वंश, उच्च खानदान में पैदा होने से। आगे उदाहरण के माध्यम से समझा रहे हैं, सुबरन कलश सुरा भरा, सुबरन स्वर्ण अर्थात सोने का कलश। कलश बच्चों जिसे आप मटकी, जिसे आप गागर भी कह सकते हैं, जिसे आप सुराही भी कह सकते हैं, तो सोने का कलश दिखने में तो बाहर से वो किसका है, सोने का, बहुत अच्छी चीज़ है सोना, लेकिन उसके अंदर क्या भरा है, सुरा। सुरा बच्चों मदिरा या शराब, तो उसके अंदर जो है वो निंदनीय चीज़ वो भरी हुई है, जिसकी सब लोग निंदा करते हैं। तो इसलिए साधु निंदा सोई, साधु जो सज्जन पुरुष हैं, जो साधु संत लोग हैं, वो कलश चाहे वो सोने का है, लेकिन अंदर जो है वो शराब भरी हुई है जो कि निंदनीय है, तो उसकी सभी लोग निंदा करेंगे। ठीक उसी प्रकार ऊंचे कुल में जन्म लेने से कोई मतलब उसका फ़ायदा तभी होगा अगर हम करनी, अगर हम कार्य, अगर हम कर्म अच्छे करेंगे, तभी तभी हमारा जन्म सिद्ध होगा, तभी हमारी पहचान होगी।